Hey everyone, welcome to the laptop series. Laptop series में हम आपको आपके बजट और कैटेगरी के हिसाब से laptops रिकमेंड करते हैं और आज के वीडियो में जो कैटेगरी हम कवर करने वाले हैं वो है प्रोग्रामर्स की। तो अगर आप एक ऐप डेवलपर, वेब डेवलपर या फिर किसी भी प्रकार की programming करते हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बनी है। तो गाइस, अगर आप एक programming के लिए लैपटॉप चूज़ कर रहे हो ना, तो आप ये भी देखो कि आपकी हॉबी या फिर कोई सेकेंडरी नीड तो नहीं है। मतलब आप अगर programming के साथ एडिटिंग करना चाहते हो, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, गेमिंग करना चाहते हो, तो उस हिसाब से आप लैपटॉप लो, क्योंकि programming के लिए कोई स्पेसिफिक नीड नहीं होता है। आप हर लैपटॉप में ऑलमोस्ट programming कर सकते हो, बट अगर आपको कुछ दूसरी चीज़ें चाहिए तो आपको उस चीज़ के लिए हार्डवेयर सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैंने already video editing, V F X, ये सारी चीज़ों के लिए वीडियो बना दिया है, laptops का रिकमेंड कर दिया है, तो वहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो laptops अपने लिए। चलिए देखते हैं कौन से लैपटॉप सही रहेंगे अंडर थर्टी थाउजेंड बजट के। तो सबसे पहला लैपटॉप हमें देखने को मिलता है एसर एक्सटेंजा। ये लैपटॉप आता है Ryzen three seven three two zero U के साथ। ये एक लेटेस्ट प्रोसेसर है, बहुत ही अच्छा है, बट करंटली ये अनअवेलेबल है, बट कभी कभी ये अवेलेबल हो जाता है। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो वो टाइम पे अवेलेबल है तो आप इसे कंसिडर कर सकते हो। इस लिस्ट में आपको जो नेक्स्ट लैपटॉप है वो है H P two fifty five. इसमें आपको Ryzen three three two five zero U देखने को मिल जाता है प्रोसेसर। इसे भी आप कंसिडर कर सकते हो अपने programming वर्क के लिए, या फिर आप कंसिडर कर सकते हो एसर एस्पायर लाइट को भी, जो कि आता है आई थ्री इलेवन जेन के साथ। चलिए बात करते हैं laptops between thirty to forty thousand rupees. यहाँ मैं आपको रिकमेंड करूंगा ऑनर मैजिक बुक फोर्टीन, जो कि एक कॉम्पैक्ट सा लैपटॉप है। इसमें आपको Ryzen five fifty five hundred U देखने को मिल जाता है। इस लिस्ट में जो नेक्स्ट लैपटॉप है वो है एसर एस्पायर लाइट, जो कि सेम प्रोसेसर के साथ आता है ऑनर मैजिक बुक वाले। इसमें भी आपको Ryzen five fifty five hundred U ही देखने को मिलता है, बट इसमें जो स्पेशल बात है वो है इसका सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम। मतलब ये प्राइस में ना guys sixteen G B of RAM मिलना बहुत ही मुश्किल है, नहीं मिलता है, बट आपको इस लैपटॉप में मिलता है, जो कि आपको हेल्प करेगा Android studio जैसे सॉफ्टवेयर को रन करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे सिमुलेशन वगैरह होता है तो वहाँ पे आपको जो रैम की रिक्वायरमेंट है वो बढ़ जाती है। इस लिस्ट का जो अगला लैपटॉप होने वाला है वो है Asus VivoBook 15, जो कि आता है आई थ्री ट्वेल्व जेन के साथ। इस लैपटॉप को भी आप कंसिडर कर सकते हो। अगर आप अपना बजट बढ़ा सकते हो, अंडर फिफ्टी थाउजेंड देख रहे हो, तो यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है आपके लिए Asus VivoBook Go 15। इसमें आपको ओलेड स्क्रीन देखने को मिलता है। ये आता है Ryzen five seven five two zero U के साथ। प्लस ये काफी थिन और लाइट लैपटॉप है, तो इसे आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। और ये आता है सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम के साथ। अंडर फिफ्टी थाउजेंड एक और बहुत ही बढ़िया लैपटॉप देखने को मिलता है फोर्टीन इंच का, जो कि है M S I Modern 14। इसमें आपको I seven one two five five U देखने को मिलता है, जो कि ट्वेल्व जेन का आई सेवन है। प्लस इसमें आपको सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम देखने को मिलता है with Intel Iris Xe graphic. ये लैपटॉप बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहेगा आपके वर्क के लिए। तो आप में से बहुत सारे लोग का क्वेश्चन होगा कि उन्हें एक मशीन लर्निंग के लिए लैपटॉप चाहिए, मतलब मॉडल्स ट्रेन करने के लिए लैपटॉप चाहिए, तो उनके लिए मैं सजेस्ट करूंगा आप एक नॉर्मल लैपटॉप लो, आपको कोई हाई जीपीयू वाला लैपटॉप लेने की जरूरत नहीं है। उसके साथ साथ आप यूज़ कर सकते हो क्लाउड सर्विसेज, वो आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो जाएगा। बट स्टिल आप एक जीपीयू वाला लैपटॉप कंसिडर करना चाहते हो तो आप इसके साथ जा सकते हो। यह है Asus VivoBook Pro 15। इसमें आपको Ryzen five fifty six hundred H देखने को मिलता है with R T X thirty fifty. तो आप इस लैपटॉप को भी कंसिडर कर सकते हो if you are looking for a G P U, और आप गेमिंग वगैरह भी इस पर कर सकते हो। और वहीं अगर आपको एक थिन, लाइट और पावरफुल लैपटॉप चाहिए तो आप जा सकते हो Asus VivoBook sixteen X के साथ। इसमें आपको Ryzen seven fifty eight hundred H S देखने को मिलता है with sixteen G B of RAM. तो ये भी बहुत बढ़िया ऑप्शन हो जाएगा आप लोगों के लिए। इवन इसके आगे आप मैकबुक्स भी कंसिडर कर सकते हो, मैकबुक एयर एम वन ले लो, एम टू ले लो, एम टू प्रो ले लो, जो भी लेना है आप ले सकते हो। मैकबुक बहुत ही अच्छे ऑप्शन होते हैं programming के लिए। तो अगर आपका बजट अलाउ करता है तो मैं सजेस्ट करूँगा आप मैकबुक कंसिडर करें, बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो वैसे आने वाले टाइम में आपको अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे सेल देखने को मिलने वाली है। तो मैं जानता हूँ आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि उन सेल में laptops को खरीदेंगे। तो उन सभी लोगों के लिए मैंने एक व्हाट्सएप चैनल बनाया, तो आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ पे कोई अच्छी डील दिखी तो मैं लाइव उसे पोस्ट कर दूंगा। जो भी चैनल से रिलेटेड अपडेट होगा, कोई भी आपकी क्वेरी रहेगी, पोल्स वगैरह हम करेंगे, काफ़ी इंटरेक्टिव होने वाला है वो ग्रुप। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जरूर उसे ज्वाइन कर लें। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। जो भी laptops मैंने रिकमेंड किए उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ मैंने programming, वीएफएक्स, डिजाइनिंग, इन सारी चीज़ों का भी कैटेगरी के लैपटॉप सजेस्ट किए हुए हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो उन्हें भी चेक कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।